मेरा नाम लीला विक्टर है, फरमाइए। अजय अब तक सर से पाँव तक उसका जायज़ा ले रहा था, फिर उसके होठों पर शरारतपूर्ण मुस्कुराहट खेल गई। अजय अब भी उसे निहार रहा था। वह प्रतिपल और ज़्यादा आकर्षक नज़र आती जा रही थी। स्वर सुनकर अजय को स्थिति का आभास हुआ। युवती के आकर्षण से उबरने की कोशिश करते हुए उसने पहचाना स्वर वही था जिसे वो कुछ देर पहले फ़ोन पर सुन चुका था। <clears throat> मैं गणपत से मिलने आया हूँ। <clears throat> मेरा नाम अजय कुमार है, वो फंसी सी आवाज़ में बोला। लीना एक तरफ हट गई। आइए। अजय अंदर आ गया। अब तक वो बिल्कुल सामान्य हो चुका था और सोच रहा था कि करीब चौबीस वर्षीय नजर आने वाली इस युवती के इर्द गिर्द बारह साल की उम्र में ही छोकरे मंडराते लगे होंगे और ये उनसे बचने की बजाय उन्हें प्रोत्साहित करती रही होगी। आ, मेरे आने से कोई असुविधा तो नहीं हो रही? उसने ड्राइंग रूम के अनुरूप सजे कमरे में निगाहें दौड़ाते हुए पूछा और उसके जवाब का इंतज़ार किए बिना बोला, मैं कल तक इंतज़ार करना चाहता था, लेकिन मुझे खुशी है कि तुमने इंतज़ार नहीं किया। लीना दरवाज़ा बंद करके पलटी और बड़ी बेतकल्लुफ़ी से बोली, कल मैंने यहाँ नहीं मिलना था, जबकि गणपत ने तुम्हारे बारे में जो कुछ बताया था उसे सुनने के बाद मैं भी तुमसे मिलना चाहती थी। तभी एक बंद दरवाज़ा खुला और गणपत बाहर निकला। वो कमरा बेडरूम था, वहाँ लाइट ऑन थी। पलंग पर बिछी चादर सिकुड़ी हुई थी और तकिए अपनी सही जगह पर नहीं थे। निकट ही रखी कुर्सी पर एक जोड़ा मर्दाना और एक जोड़ा जनाने कपड़े आपस में गडमड हुए पड़े थे, मानो उन्हें बड़ी जल्दबाजी में उतार कर लापरवाही से फेंक दिया गया था। हेलो अजय, गणपत बोला। उसकी आवाज़ के भारीपन, चेहरे के तनाव और आंखों की सुर्खी से जाहिर था कि वो खांसी पिए हुए था। वो इस ढंग से आगे बढ़ा मानो अपनी टांगों को लड़खड़ाने नहीं देना चाहता था। हाँ, बेवक्त तकलीफ़ देने के लिए माफ़ी चाहता हूँ। वह लीना के पास पहुँचा और उसके गाउन के खुले हुए ऊपरी भाग में हाथ घुसेड़ दिया। क्या करते हो? लीना ने शर्माने का अभिनय करते हुए मीठी झिड़की दी और उसका हाथ झटकर पीछे हटा दिया। अजय ने गहरी सांस ली। वो चुपचाप खड़ा रहा। गणपत हंसा। खुद ही फैसला करो अजय, मैंने झूठ तो नहीं कहा था। किस बारे में? तुम तो बड़े खुश मिजाज हो यार, गणपत शिकायती स्वर में बोला। मैं इसकी बात कर रहा हूँ, क्या इसे देखने के बाद छूने को नहीं चाह रहा? और उसने पुनः लीना के नितंबों पर चपत जमा दी। अजय मुस्कुराया। तुमने फ़ोन पर ही कह दिया था कि छूने की इजाज़त नहीं दोगे, इसलिए मैं अपनी राय जाहिर नहीं करूँगा। तो तुम इसका स्वाद चखना चाहते हो? नहीं, दूसरों के माल पर डाका डालने की आदत मेरी नहीं है। ये बताओ मुझे किस लिए बुलाया था? हाँ, बताता हूँ, आराम से बैठकर बातें करेंगे। गणपत ने कहा। अजय की खातिरदारी करो डार्लिंग, दो ड्रिंक्स बनाकर लाओ। दो? हाँ, लेकिन तुम तो पहले ही काफ़ी पी चुके हो गणपत, लीना बोली। कोई बात नहीं, जहाँ इतना पी है वहाँ एक पैग और सही।
बैठो अजय, गणपत ने कहा और सोफे पर पसर गया। अजय उसकी बगल में बैठ गया। उसकी निगाहें पुनः लीना पर टिक गईं। लीना ने इस ढंग से अपने कंधे चटकाए कि गाउन के नीचे उसके वश भी मचल उठे। वो पलटी और अपने नितंबों में उताव चढ़ाव पैदा करते हुए एक मेज के पास पहुंची, जिस पर मैकड़ावल की एक करीब तीन चौथाई भरी और एक बिल्कुल खाली बोतल रखी थी। तुम्हें इतनी शराब नहीं पीनी चाहिए गणपत, अजय लीना की ओर से निगाहें हटाकर बोला। कौन कमबख्त पी रहा है? मैं तो सेलिब्रेट कर रहा हूँ। सेलिब्रेट? हाँ, कल से मैं ट्रेनिंग के लिए बाहर जा रहा हूँ। दो महीने तक ना तो शराब चख सकूँगा और ना ही किसी औरत का साया मुझ पर पड़ेगा। मुझे एकदम सूफी बनकर रहना होगा। अजय ने भौहें चढ़ाई। क्या मतलब? गणपत ने जोर से हिल, सर हिलाया, मानो स्वयं पर हावी विस्की को इस तरह झटक देना चाहता था, लेकिन इस प्रयास में वो लुढ़कने से बाल बाल बचा। ठीक दो महीने बाद मैंने चैंपियन के खिताब के लिए सुखवंत से मुकाबला करना है। कल हमें कॉन्ट्रैक्ट पेपर साइन करेंगे। लीना दो गिलास उठाए आ पहुंची और दोनों के एक एक थमा दिया। फिर वो वापस मेज के पास पहुंची, वहाँ रखा तीसरा गिलास उठाया और उनके सामने सोफ़ा चेयर पर आ बैठी। इस बात से बेखबर नज़र आती वो कि उसका गाउन अपनी जगह से खिसक गया है और वो आराम से बैठी रही। अजय के चेहरे पर विचारपूर्ण भाव थे। ट्रेनिंग के दौरान बहुत कुछ हो सकता है, उसने कहा और अपना ड्रिंक सिप किया और लीना पर एक निगाह डालने के बाद बोला, मैं इस बारे में तुमसे बातें करना चाहता हूँ गणपत। गणपत ने प्रतिवाद करने के लिए मुंह खोला ही था कि फिर इरादा बदल दिया और आंखें मिचमिचाते हुए लीना को घूरा। तुम काफ़ी थक गई हो, अंदर जाकर आराम करो लीना। लीना एकदम खड़ी हो गई। मैं यहाँ बैठी बुरी लग रही हूँ? ठीक है, मैं चली जाती हूँ। अपना ग्लास उठाए बेडरूम में चली गई और दरवाज़ा बंद कर लिया। अजय ने गहरी सांस ली। अब तुम मुझे ये बताओ कि ये किस्सा क्या है? गणपत मुस्कुराया। उसने नशे से बोझिल अपनी आंखें ऊपर उठाई। मैंने अपने मैनेजर जय किशन से साफ साफ कह दिया था कि या तो वह टाइटल फाइट के लिए सुखवंत से मेरा मुकाबला कराए, वरना मैं सारा भांडा फोड़ दूंगा। बस बात बन गई। तुम खिताब पाने के लिए इस कदम मरे जा रहे हो कि उन लोगों से दुश्मनी लेने को तैयार हो गए जिनके लिए जय किशन काम करता है। गणपत ने जोर से सर हिलाकर हामी भर ली। हाँ, और मैं खिताब हासिल करके ही रहूँगा। तुम उन लोगों को जानते हो? हाँ, लेकिन तुम्हें नहीं बताऊंगा। क्यों? इसलिए कि अभी वक्त नहीं आया है और जब वक्त आएगा तुम्हें खुद ब खुद पता चल जाएगा। ठीक है, लेकिन मेरी समझ में नहीं आता कि वे लोग तुम्हारी धमकी के सामने इतनी आसानी से कैसे झुक गए। वो एक नंबर के हरामजादे हैं। मेरी धमकी का उन पर असर तो ज़रूर हुआ है, लेकिन ये फ़ैसला उन्होंने अपना फ़ायदा नुकसान अच्छी तरह सोचने के बाद किया है। जानते हो क्यों?
नहीं, मैं बताता हूँ। वो अच्छी तरह जानते हैं कि मौजूदा चैंपियन के मुकाबले में मैं उनके लिए कई गुना ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित हो सकता हूँ। वो साला महज गोश्त का ढेर है, गणपत ने कहा और फिर अपने सीने पर हाथ मारता हुआ बोला, मैं मैं गणपत हूँ, हर लिहाज से एक लाजवाब बॉक्सर। मैं उन लोगों के लिए दौलत का ढेर लगा सकता हूँ जो कि वो कभी नहीं कर सकता। तुम देख लेना, एक दिन मोहम्मद अली की तरह मेरे भी चर्चे होंगे। एक बार चैंपियन का खिताब पाने के बाद कोई माई का लाल मुझसे उसे छीन नहीं सकेगा। तुम उन्हें लिफाफे के बारे में बता चुके हो ना? हाँ। उन्हें यकीन आ गया कि जो धमकी तुम दे रहे हो उसे सचमुच पूरा कर दिखाओगे? गणपत हंसा। अब मैं पूरी तरह उनका पट्ठा हूँ, उन्हें मुझसे कोई शिकायत नहीं है, वह बोला और बेडरूम के बंद दरवाजे की ओर इशारा किया। इस सेक्स बम को उन्होंने 24 घंटे के लिए मेरे हवाले कर दिया है ताकि मैं सेलिब्रेट कर सकूं। और तुम ही बताओ, अगर वो मुझसे जरा भी नाराज़ होते तो क्या ये नायाब तोहफ़ा मुझे देते? अजय इससे सहमत नहीं हुआ। इसमें ज़रूर कहीं कोई गड़बड़ है, वो बोला। वे लोग ऐसा हरगिज़ भी नहीं हो सकते कि तुम उन्हें डबल क्रॉस करो और वो बर्दाश्त कर पाएँ। तुम उन्हें मोटा नुकसान पहुंचाओ और वो तुम्हें कुछ ना कहें। तुम उन्हें धमकी दो और वो तुम्हारी पीठ ठोक कर तुम्हें शाबाशी दें। मेरी समझ में ये बातें नहीं आ रही हैं। गणपत ने अपना गिलास खाली करके नीचे रख दिया। तुम खामा खा शक कर रहे हो अजय। मैंने उनके साथ जो कुछ किया है उसकी बड़ी से बड़ी सज़ा ये हो सकती है कि वो मुझे जान से मार डालें, लेकिन मेरी जान लेने से उन्हें फ़ायदा क्या होगा? उनका फ़ायदा मुझे ज़िंदा रखने में है दोस्त। मैं ज़िंदा रहूँगा तो वो मेरे ज़रिए मोटी दौलत कमा सकेंगे। वे लोग मेरी खूबियों से वाकिफ़ हैं। मैं सही मायनों में चैंपियन का खिताब पाने के काबिल हूँ। उसे पाने का असली हकदार मैं हूँ, इसलिए वो सुखवंत से मेरा मुकाबला करा रहे हैं। इसका मतलब है तुमने मुझे ये बताने के लिए बुलाया था कि मेरे घर कबर्ड में जो तुम्हारा लिफाफा रखा है उसकी अब कोई ख़ास ज़रूरत नहीं है? नहीं, मैंने तुम्हें ये खुशखबरी देने के लिए बुलाया था कि वो लोग मेरी बात मानकर सुखवंत से मेरा मुकाबला कराने के लिए तैयार हो गए हैं। लिफाफे को तुम अपने पास ही रखो। वो तो रखा हुआ ही है, लेकिन इस मामले में अब तुम्हारा जोश ठंडा पड़ गया लगता है। ऐसी बात नहीं है राजे। ये ठीक है कि अपने फ़ायदे की वजह से वो लोग इस वक्त मेरा साथ दे रहे हैं, लेकिन उन हरामजादों की नीयत कब बदल जाए इस बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता। वो तनिक रुका, फिर बोला, मैं बेवकूफ़ नहीं हूँ दोस्त। मैं जानता हूँ लोगों के साथ कैसे कैसे एक्सीडेंट्स हो जाते हैं। तुम अपने कान खुले रखना। जिस दिन भी सुनो कि गणपत किसी दुर्घटना में मारा गया, उससे अगले दिन मेरे लिफाफे को खोलकर उनमें मौजूद डायनामाइट अपने अखबार में छाप देना। जब वो लोग अखबार पढ़ेंगे तो उनके छक्के टूट जाएंगे। उन्हें अपनी गलती का तो पता चलेगा, लेकिन उसे सुधारने का मौका उन्हें नहीं मिल पाएगा। उन सबका निश्चित रूप से पुलंदा बन जाएगा।
उसने नशीली आंखों से अजय को देखा। ध्यान रहे, योर वॉइस को पहले से इसकी भनक भी नहीं मिलनी चाहिए, क्योंकि वो फटीचर अखबार उन्हीं लोगों की मुट्ठी में है। मैं ध्यान रखूँगा। और हाँ, एक बात और सुन लो, अगर मुझे कुछ हो जाए तो उसे मेरी स्वाभाविक मृत्यु या मात्र दुर्घटना हरगिज़ ना समझना, वो सौ फीसदी हत्या होगी। वादा करो तुम मेरे हत्यारे को उसके किए की सज़ा ज़रूर दिलाओगे। अगर ऐसा हुआ तो मैं वादा करता हूँ, उसे कानून के हवाले करने में अपनी ओर से कोई कमी नहीं छोड़ूंगा। गुड। अब ये बताओ, गणपत ने बेडरूम के दरवाजे की ओर इशारा करते हुए पूछा, इस सेक्स बॉम्ब के बारे में क्या ख्याल है? इससे विस्फोट तुम कर रहे हो और ख्याल मुझसे पूछते हो? हम्म, तुम्हें ऑफर कर रहा हूँ। शुक्रिया, मैं झूठन चाटने का आदी नहीं हूँ। बड़े दकियानूसी ख्याल आते हैं तुम्हारे। औरत कभी झूठी नहीं होती। अगर तुम मेरे इसे मेरे पास नहीं देखते और तब ये तुम्हें हासिल होती, उस वक्त में तुमने इसे हरगिज़ भी झूठा नहीं समझना था। छोड़ो इस बात को, मैं इस बहस में नहीं पड़ना चाहता। बहस बेशक मत करो, लेकिन ऐसी नायाब चीज़ को ठुकराना बड़ी शर्मनाक हरकत है। तुम खूबसूरती की तौहीन कर रहे हो। इसमें कोई शक नहीं कि देखने में ये चीज़ वाकई नायाब है, मगर असलियत में ये क्या है, ये बात भी एक निगाह में ही नज़र आ जाती है। गणपत ने उसे घूरा। तुम इसे गलत समझ रहे हो अजय, ये बाजारू औरत नहीं है, ये फुल मून रेस्तरां की एक शो गर्ल है। तुमने वो रेस्तरां देखा है ना? हाँ, ये वहीं काम करती है। इसका नाम लीना विक्टर है। फिल्मों में छोटे मोटे रोल कर चुकी है। अभी भी फिल्मों में जाने की ख्वाहिशमंद है। ये सचमुच लाजवाब है, इसलिए तो मेरे पास भेजा गया है, क्योंकि अगले फील्ड में मैं बहुत ही लाजवाब हूँ और अपने फील्ड का तो मैं बिल्कुल बादशाह बनने वाला हूँ। अजय अपना गिलास खाली करके उठ गया। बस, या और कुछ भी कहना चाहते हो? और जो कहना है वो दो महीने बाद कहूँगा, जब मैं चैंपियन बन जाऊँगा। Wish you good luck Ganpat. Ajay दरवाजे की ओर बढ़ा। Good night. Thank you. Ganpat ने उठने का उपक्रम नहीं किया। Good night. Ajay दरवाज़ा खोलकर बाहर निकल गया। अजय दरवाज़ा खोलकर बाहर निकल गया। गणपत ने दो महीने तक डट कर अभ्यास किया। इस बीच विभिन्न प्रचार माध्यमों से टाइटल फाइट का ज़बरदस्त प्रचार किया गया। अंत में निश्चित समय आ पहुंचा। उस रात कारपोरेशन स्टेडियम में दर्शकों की भारी भीड़ जमा थी। शेडयुक्त लाइट्स से आलोकित बॉक्सिंग रिंग आरंभ में दूसरे दर्जे के बॉक्सर अपना प्रदर्शन करते रहे। फिर चैंपियनशिप के लिए मुकाबले की घोषणा की गई। चैंपियन को चुनौती देने वाला गणपत ज्यों ही रिंग में पहुंचा, तालियों, सीटियों और आवाज़ों के सम्मिलित शोर से स्टेडियम गूंज उठा। गणपत ने हाथ उठाकर दर्शकों का अभिवादन किया और अपने कॉर्नर में पहुंच गया। वो अपने जिस्म को गरमाने के लिए हाथ पैर पटकते, झटकते और धीरे धीरे उछल कूद करने लगा।
अजय रिंग के पास ही रिपोर्टर्स के लिए रिजर्व कुर्सियों में कुर्सियों में से एक पर बैठा था। हालांकि गणपत ने उसे स्पेशल क्लास के दो पास डाक द्वारा भेज दिए थे, लेकिन उसने उन्हें इस्तेमाल नहीं किया। गणपत पर निगाहें जमाए सिगरेट फूंकते अजय को यकीन हो चला था कि गणपत ने दो महीने पहले अपने फ्लैट में जो कहा था वो ठीक ही कहा था। बॉक्सिंग रैकेट के दादा लोग वास्तव में उसे पूरा संरक्षण दे रहे थे। स्टेडियम में आने के बाद विभिन्न लोगों की बातें सुनकर अजय ने निष्कर्ष निकाला कि जीत गणपत की ही होगी। आमतौर पर चर्चा थी कि दो महीने के अभ्यास के दौरान मौजूदा चैंपियन सुखवंत में चुस्ती और तेजी का सरासर अभाव रहा था। इसके विपरीत गणपत अपनी पूरी फॉर्म में था। उसने बड़ी लगन के साथ अभ्यास किया था। लोगों को यकीन था कि गणपत पहले चार या पांच राउंड्स में ही सुखवंत को बुरी तरह थका देगा और फिर अगले दो राउंड्स में उसे नॉकआउट करके नया चैंपियन बन जाएगा। अजय इस बात का भी आभास पा चुका था कि गणपत की जीत के लिए लाखों रुपयों के दाव लगाए जा चुके थे। आमतौर पर सुखवंत के जीतने की उम्मीद न होने के बावजूद उस पर भी बहुत अच्छी खासी रकम लगाई गई थी। अचानक दर्शकों में मचे उठे शोर की वजह से अजय ने गर्दन घुमाकर देखा। चैंपियन सुखवंत ड्रेसिंग रूम की ओर से निकलकर रिंग की ओर आ रहा था। दो वर्दीधारी पुलिसमैन उसके आगे पीछे चल रहे थे। वो गाउन पहने था और धीरे धीरे बेमन से सर हिलाकर भीड़ का अभिवादन कर रहा था। उसकी चाल में लापरवाही थी और चेहरे पर बोरियत भरे भाव मौजूद थे। वह गाउन उतारकर रिंग में दाखिल हुआ। तब तक रेफरी भी रिंग में पहुंच चुका था। माइक पर दोनों बॉक्सर्स का परिचय दिया जा चुकने के बाद रेफरी ने उन दोनों को रिंग के बीच में आने के लिए कहा। दर्शकों की भीड़ खामोश हो गई। प्रत्येक व्यक्ति फाइट शुरू होने की बेचैनी से प्रतीक्षा करने लगा। रेफरी ने दोनों बॉक्सर्स को फाइट संबंधी ज़रूरी हदायतें दी। दोनों बॉक्सर्स वापस अपने अपने कॉर्नर में पहुंच गए। पहले राउंड की घंटी बजते ही फाइट शुरू हो गई। चैंपियन सुखवंत अपने पैरों को घसीटता हुआ रिंग के बीच में आ गया। गणपत अपने खास अंदाज में उछलता हुआ मुकाबले के लिए उसके पास आया। वो खुद से लगभग डेढ़ गुना भारी सुखवंत के चेहरे पर प्रहार करने की कोशिश करता हुआ उसके इर्द गिर्द चक्कर लगाने लगा। सुखवंत अपना सर बाएं कंधे की ओर झुकाए जवाबी हमला करने के लिए सुस्त ढंग से उसका पीछा करने लगा। उसने बड़े ही अनाड़ीपन से गणपत को रस्सों के साथ या कॉर्नर में घेरने की कोशिश की, लेकिन गणपत अपनी फुर्ती के दम पर खुद को साफ बचा गया। पहले राउंड की पहली दो मिनट तक यही सिलसिला चलता रहा। सुखवंत गणपत के जिस्म पर खास जगह बवाल करने की ताक में था, लेकिन जो ही वह मुक्का चलाता गणपत उसके रेंज से बाहर पहुंच चुका होता था।
अचानक अजय ने नोट किया कि गणपत के एक्शनों में शिथिलता आ रही थी। फिर सुखवंत ने उसे एक न्यूट्रल कॉर्नर में घेर लिया और उसकी छाती पर दोनों हाथों के घूसों की बरसात शुरू कर दी। गणपत अपना बचाव करने में सर्वथा असमर्थ प्रतीत हुआ। उसने अपनी दोनों बाहें छाती पर कस ली और चुपचाप खड़ा रहा। दर्शकों की भीड़ में एकाएक सन्नाटा छा गया और फिर वो ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगे। सुखवंत ने बाएं हाथ का घूसा गणपत के चेहरे पर जमाया, फिर उसकी बाहें खींचकर छाती से अलग कर दी और फिर उसके आरक्षित छाती पर पुनः पसलियों के नीचे पूरी ताकत से वजनी घूसा जमाने लगा। गणपत की आंखें बाहर उबलने लगी। उसका चेहरा पीड़ा से विकृत था। वह असहाय खड़ा बस आगे पीछे झूलता रहा। सुखवंत ने बदस्तूर घूसे बरसाना जारी रखा। दर्शक सीट छोड़कर खड़े हो गए और गला फाड़ फाड़ कर चिल्लाने लगे। अजय भी उछलकर खड़ा हुआ और ज़ोर ज़ोर से चिल्लाकर गणपत को दो गणपत को जोश दिलाने लगा। लेकिन देखते ही देखते गणपत के घुटने मुड़े और वह नीचे जा गिरा। रेफरी ने सुखवंत को धकेल कर न्यूट्रल कॉर्नर में पहुंचा दिया। गणपत ने घुटने छाती के साथ मिले हुए थे। वो गठरी की शक्ल में नीचे पड़ा था, निश्चल। रेफरी ने हाथ उठा उठा कर गिनती गिननी शुरू कर दी। वो पाँच तक ही गिन पाया था कि चौंक कर खामोश हो गया। वो गणपत के ऊपर झुका और गौर से उसे देखा। फिर रेफरी सीधा खड़ा हो गया। उसके चेहरे पर आश्चर्य एवं असमंजसता के गहन भाव थे। उसने गणपत के कॉर्नर के बाहर मौजूद उसके दो सहायकों को रिंग में आने का संकेत किया। दर्शकों की व्याकुलता चरम सीमा पर थी। वे पूरी ताकत में चिल्ला रहे थे। रेफरी ने माइक तनिक नीचे किया और हाथ उठाकर भीड़ से शांत होने की अपील की और फिर ऊंची आवाज़ में बोला, डॉक्टर गोयल, फ़ौरन रिंग में पहुंचो। उसका आतुरतापूर्ण स्वर स्टेडियम के विभिन्न एम्पलीफायर से हर तरफ बिखरने लगा। गणपत के दोनों सहायक रिंग में आ गए थे। वे उसकी बगलों में हाथ डालकर और उसकी टांगें पकड़कर उसके निश्चल जिस्म को उसके कॉर्नर में पहुंचा चुके थे और उसे जबरन बैठने की मुद्रा में मुश्किल से संभाले हुए थे। उसकी आंखें बंद थी, सर दाएं कंधे पर लुढ़का हुआ था, बाहें लटकी थीं और टांगें फैली हुई थीं। उसे संभालने वालों में एक उसका ट्रेनर गुरदयाल था। वो साफ हैरान और परेशान नजर आ रहा था। ठिगने कद और भारी बदन के अधेड़ डॉक्टर गोयल ने रिंग में प्रवेश किया। अपना बैग नीचे रख कर उसने गणपत की नब्ज देखी, उसकी पलकें ऊपर की और दिल पर हाथ रखा। फिर निराश भाव से पीछे हट गया और चिंतित गुरदयाल की ओर देखा। इसे इसके ड्रेसिंग रूम में ले जाओ, वो पीड़ित स्वर में बोला, और इसके पास भीड़ जमा मत होने दो। गुरदयाल ने अपने चेहरे से पसीना पूछा, इसे ज़्यादा चोट आ गई है डॉक्टर? उसने आशंकित स्वर में पूछा। नहीं, ये मर चुका है।
गणपत के ड्रेसिंग के बाहर गलियारे में भारी भीड़ जमा थी। वे सब तरह तरह की बातें बना रहे थे। करीब एक दर्जन पुलिसमैन भीड़ को हटाने का असफल प्रयत्न कर रहे थे। एंबुलेंस आ पहुंची थी। पुलिसमैनों ने बड़ी मुश्किल से भीड़ को हटाकर इतना रास्ता बनाया कि स्ट्रेचर के लिए दो आदमी भीतर जा सकें। स्ट्रेचर सहित उन दोनों आदमियों को देखकर भीड़ कड़वी सच्चाई को समझ गई थी और इस नए मुद्दे पर हर तरफ बहस छिड़ गई थी। अंदर गुरदयाल मेज पर पड़े गणपत के मुर्दा शरीर को फटी फटी आंखों से ताक रहा था। निकट ही परेशान डॉक्टर गोयल खड़ा था। मुश्किल से तीन घंटे पहले ही मैंने इसकी जांच की थी, वो बड़बड़ा रहा था। ये न सिर्फ भला चंगा था बल्कि इतनी अच्छी शेप में मैंने इसे पहले कभी नहीं देखा था। उसने गणपत के मैनेजर जयकिशन की ओर देखा। मेरी समझ में नहीं आता कि अचानक ये सब कैसे हो गया। जयकिशन ने रुमाल निकाल कर अपने भारी चेहरे से पसीना पहुंचा। इस धंधे में कब क्या हो जाए कोई नहीं जानता, वो कड़ाता सा बोला। मुमकिन है नीचे गिरती दफ़ा उसका सर फर्श से टकरा गया था और किसी नाजुक जगह गहरी अंदरूनी चोट लग गई हो। नहीं, मैं रिंग से ज़्यादा दूर नहीं था, डॉक्टर ने प्रतिशोध किया। मैंने इसे गिरते देखा था, इसका सर कहीं नहीं टकराया था, बस धीरे धीरे ये ढहता चला गया था। स्ट्रेचर वाले दोनों आदमी भीतर आ चुके थे। एक पुलिस इंस्पेक्टर भी उनके साथ था। इंस्पेक्टर ने लाश का निरीक्षण किया और उसे उठाने का संकेत कर दिया। चैंपियन सुखवंत अपने ड्रेसिंग रूम में मालिश वाली मेज़ के सिरे पर बैठा था। उसका ट्रेनर हरनाम उसके कंधे दबा रहा था। मेरी समझ में नहीं आता ये सब कैसे हो गया हरनाम, सुखवंत ने कहा। उसके स्वर में आश्चर्य का पुट था। मैंने दर्जनों बार दूसरे लोगों पर इससे भी तगड़े तगड़े वार किए थे, लेकिन ऐसा कभी नहीं हुआ। वो अपने आप को बहुत बड़ा बॉक्सर समझता था, जबकि असलियत में वो एकदम अनाड़ी था। हरनाम लापरवाही से बोला। तुम जैसे चैंपियन के मुकाबले पर उस घमंडी और अनाड़ी को मैदान में उतारना सरासर बेवकूफ़ी थी। इसके अलावा उसका और क्या अंजाम होना था? हम्म, वो ना तो घमंडी था और ना ही अनाड़ी, सुखवंत विचारपूर्ण स्वर में बोला। उसका रिकॉर्ड बहुत अच्छा था। पैंतीस फाइटों में से वो पाँच में बराबर रहा था और बाकी तीस में से छब्बीस में उसने अपने विपक्षियों को नॉकआउट किया था। असलियत ये है कि इस वक्त वो मुझसे ज़्यादा बढ़िया बॉक्सर था। मुझे जीतने की कतई उम्मीद नहीं थी। अब मुझ में पहले जैसी ताकत और चुस्ती फुर्ती नहीं रही है। हरनाम ने उसके कंधे दबाने जारी रखे। तुम अपना गला तर करना चाहते हो? सुखवंत ने थके से अंदाज में सहमति सूचक सर हिला दिया। हरनाम ने पानी की बाल्टी में पड़ी रंगहीन द्रव से आधी भरी एक कांच की बोतल निकालकर उसे दी। गनीमत है कि पानी की बोतल को सूंघ कर चेक नहीं किया जाता, सुखवंत बोतल का ढक्कन खोलते हुए बोला। अगर ये ना मिले तो मैं रिंग में तीन राउंड से ज़्यादा नहीं ठहर सकता। अब बोतल मुंह से लगाकर दो तगड़े घूंट गले से नीचे उतार गया। हरनाम ने उसके हाथ से बोतल ले ली।
वोदका से बू नहीं आती, उसने कहा और बोतल ऊपर उठाई, चैंपियन की जीत की खुशी में, और तगड़ा घूट लिया। तभी बाहर से दरवाज़ा खटखटाया गया और साथ ही आवाज़ आई, प्रेस। हरनाम ने बुरा सा मुँह बनाया, इनसे मिलना ही ठीक रहेगा, वरना ये यहाँ से टलेंगे नहीं। ठीक है, बुला लेते हैं फिर। गणपत को जिस ढंग से ड्रेसिंग रूम में ले जाया जा रहा था, उसे देखकर अजय का माथा ठनका। वह लपक कर डॉक्टर के पास पहुंचा। वे दोनों एक दूसरे से भलीभांति परिचित थे। समथिंग सीरियस डॉक्टर गोयल? उसने पूछा। डॉक्टर गोयल ने उसे सर से पांव तक घूरा। हो अजय, he is dead, और थके कदमों से आगे बढ़ गया। अजय जहाँ का तहाँ ठिठक गया। वह अविश्वासपूर्वक डॉक्टर की पीठ को घूरता रहा। धीरे धीरे उसने सच्चाई को स्वीकारा और भारी कदमों से ड्रेसिंग रूम की ओर चल दिया। गणपत मर गया, लेकिन कैसे? बार बार यही सवाल हथौड़े की तरह उसके दिमाग में बज रहा था। अचानक उसके दिमाग में बिजली की भांति एक अन्य विचार कौन था। वो बुरी तरह चौंका और ड्रेसिंग रूम की ओर जाने की बजाय तेजी से बाहर जाने वाले रास्ते की ओर बढ़ गया। वो स्टेडियम की इमारत से बाहर निकला, सड़क पर पहुंचा, दोनों ओर निगाहें दौड़ाईं और फिर उस टैक्सी की ओर दौड़ पड़ा जो करीब डेढ़ सौ गज आगे जाकर रुकी थी। पार्किंग में भीड़ का चक्कर होने की वजह से वो अपनी मोटरसाइकिल नहीं लाया था। टैक्सी से उतरकर एक युवा जोड़ा भाड़ा चुका चुक, चुका रहा था। अजय बगैर कुछ कहे पिछली सीट पर बैठ गया। युवक ड्राइवर पैसे लेकर नीचे उतरा, मीटर डाउन किया और वापस ड्राइविंग सीट पर आ बैठा। अजय ने उसे अपने फ्लैट का पता बता दिया, लेकिन ड्राइवर ने इंजन स्टार्ट करने का कोई उपक्रम नहीं किया। वो स्टेडियम से बाहर आती भीड़ की ओर देख रहा था। फाइट ख़त्म हो गई? उसने उत्साहपूर्वक पूछा। अजय ने धीमे से सर हिलाकर हामी भर दी। हाँ, पहले ही राउंड में। वाह जी वाह, कमाल कर दिया गणपत ने उस चैंपियन की दुम को। गणपत मर गया। वो पहला राउंड भी पूरा नहीं कर सका। ड्राइवर बुरी तरह चौंका। उसने अजय को घूरा। गणपत मर गया? तुम होश में तो हो? मैं पूरे होशो हवास में हूँ, तुम टैक्सी चलाओ। लेकिन गणपत मर कैसे गया? पता नहीं, सुबह के अखबार में पढ़ लेना। तुम टैक्सी चलाओ, मैं जल्दी से जल्दी घर पहुंचना चाहता हूँ। ड्राइवर ने गहरी सांस ली। उसने इंजन स्टार्ट करके टैक्सी आगे बढ़ाई और खामोशी से ड्राइव करने लगा। उसके चेहरे पर उदासी के गहन भाव थे, मानो उसके किसी आत्मीय की मौत हो गई थी। बाबूजी, बहुत बुरी खबर सुनाई आपने। कुछ देर बाद वो गमगीन स्वर में बोला, मैं गणपत का फ़ैन ही नहीं, दोस्त भी था। मेरी बदकिस्मती की मुझे ब्लैक में भी टिकट नहीं मिल सकी। हीरा आदमी था गणपत, आड़े वक्त में कई बार मेरी मदद की थी। अक्सर कहा करता था, देख लेना बाकी, एक दिन मैं चैंपियन ज़रूर बनूंगा। लेकिन कौन जानता था कि उसकी ये ज़िद ही उसे खा जाएगी।
ऊपर वाले की मर्जी के आगे किसी का बस नहीं चलता बाके भाई। अजय ने उसे सांत्वना दी, गणपत की मौत का मुझे भी कम दुख नहीं है। लेकिन जी अचानक इस तरह वो मर कैसे गया? अच्छा भला तगड़ा तंदुरुस्त पट्टा था, किसी किस्म की कोई बीमारी भी नहीं थी उसको। पता नहीं, शायद कल के अखबार से कुछ पता चल सके। अजय सहज ढंग से बोला। बाकी कुछ नहीं बोला। शेष रास्ता वह चुपचाप टैक्सी ड्राइव करता रहा। अजय ने पार्क स्ट्रीट पहुंचकर उस बहुमंजिला इमारत के सामने टैक्सी रुकवाई जिसके चौथे खंड पर उसका फ्लैट था। वो नीचे उतरा, मीटर देखकर भाड़ा चुकाया, बांके को एक बार फिर सांत्वना दी और इमारत में दाखिल हो गया। वह लिफ्ट द्वारा चौथे खंड पर पहुंचा। कॉरिडोर सुनसान पड़ा था। वो अपने फ्लैट के सामने पहुंचा। वो मन ही मन आशंकित था। उसने जेब से चाबी निकालने का उपक्रम किए बगैर डोर नॉब को घुमाते हुए भीतर की ओर दबाव डाला। दरवाज़ा खुलता देखकर उसे ज़रा भी ताज्जुब नहीं हुआ। उसे अपनी आशंका सच साबित होती नजर आ रही थी। साथ ही वो सतर्क भी हो गया था। उसकी गैर मौजूदगी में ताला खोलने वाला अभी भी भीतर मौजूद हो सकता था। उसने स्वयं को आड़ में रखने की कोशिश करते हुए इंच इंच करके दरवाज़ा खोला। बाहरी कमरा, जो उसका ड्राइंग रूम था, अंधकार में डूबा नजर आया। अजय चुपचाप खड़ा अंधेरे को घूरता हुआ आहट लेने की कोशिश करता रहा, लेकिन कुछ सुनाई नहीं दिया। वो दबे पांव भीतर दाखिल हुआ और बगैर आवाज़ के दरवाज़ा पुनः बंद कर दिया। वो कुछ देर तक दरवाजे के पास दीवार से चिपका खड़ा रहा। जब उसे मामूली सी भी आहट सुनाई नहीं दी, जिसकी वजह से फ्लैट में किसी और की मौजूदगी का शक भी किया जा सके, तो उसने लाइट ऑन कर दी। वह बीच वाला कमरा पार करके अपने बेडरूम में पहुंचा। लाइट ऑन करते ही जिस पहली चीज़ पर उसकी निगाह पड़ी वो थी कबर्ड। उसका दरवाज़ा खुला पड़ा था और लॉकर का पल्ला भी बाहर झूल रहा था। कबर्ड की हालत बता रही थी कि उसकी बड़ी बारीकी से तलाशी ली गई थी। हालांकि वो समझ चुका था कि गणपत द्वारा दिए गया लिफाफा गायब हो चुका था, फिर भी अपनी तसल्ली के लिए उसने लॉकर में हाथ डाला। लिफाफा उसमें नहीं था। उसने बेडरूम में इधर उधर निगाह दौड़ाई। कबर्ड के अलावा अन्य किसी चीज़ को छुआ तक नहीं गया था। मानो चोर को पता था कि उसे वांछित वस्तु कहाँ मिलेगी। वो सीधा आया, उसे लेकर चला गया। मगर क्यों? उसे कैसे पता था कि लिफाफा कबर्ड में था? अजय बेडरूम से निकला। उसने पीटर स्कॉट का एक लार्ज पैक बनाया और ग्लास सहित ड्राइंग रूम में आ बैठा। इस बात में कोई शक नहीं था कि लिफाफा चुराने वाले बॉक्सिंग रैकेट के दादा लोग ही थे। अजय ने ड्रिंक सिप करते हुए सोचा, लेकिन उन्हें ये कब और कैसे पता चला कि वो लिफाफा उसकी कबर्ड में रखा था? जब गणपत लिफाफा देने उसके पास आया था तो उसने यकीनी तौर पर कहा था कि उसका पीछा नहीं किया गया था। फ्लैट से जाती बार भी वो निश्चित रूप से सावधान रहा था। फिर उन दोनों के बीच प्रत्यक्षता कोई संपर्क नहीं रहा था। अजय ने एक सिगरेट निकाल कर जला ली। उसने सोचना जारी रखा। गणपत से उसकी दूसरी और आखिरी मुलाकात उस रात गणपत के फ्लैट पर हुई थी, जब अगले दिन उसने ट्रेनिंग के लिए जाना था। अचानक अजय बुरी तरह चौंका। सारा रहस्य उसकी समझ में आ गया। उस रात गणपत के फ्लैट में एक लड़की भी मौजूद थी, सेक्स बॉम्ब, लीना विक्टर। वह गणपत के साथ उसका संबंध जोड़ सकती थी। जिस किसी ने भी लीना को गणपत के पास भेजा था, वो निश्चित रूप से जानता था कि गणपत अपने किसी खास और भरोसेमंद आदमी को मुकाबला तय हो जाने की खुशखबरी ज़रूर सुनाएगा। लीना को भेजने वालों के अनु, अनुमान के अनुसार गणपत का इतना भरोसेमंद आदमी वही होगा जिसके पास उसने लिफाफा रख छोड़ा था। उसका ये अनुमान शत प्रतिशत सही साबित भी हुआ। उस रात जब वो गणपत से ट्रेनिंग के दौरान के खतरों के बारे में बातें कर रहा था तो लीना उस वक्त बेडरूम में थी, लेकिन वो उन दोनों की बातें आसानी से सुन सकती थी। अजय को याद था, उस रात गणपत नशे में धुत था और उसने ऊंची आवाज़ में बातें की थी। बातचीत के दौरान लिफाफे का भी जिक्र आया था और गणपत ने जिद की थी कि उसे अजय अपने पास ही रखे। लिफाफा उसके पास होने की बात उन लोगों को लीना के माध्यम से पता चली होगी। लिफाफे की जानकारी होने के बाद भी उसे दो महीने बाद गणपत की की फाइट की रात ही क्यों चुराया गया? इसका सीधा सा जवाब था, अगर उसे पहले ही चुरा लिया जाता तो कुछ मसाला उस लिफाफे में था, उसे गणपत दोबारा भी तैयार कर सकता था। लेकिन अब क्योंकि गणपत मर चुका था, इसलिए वैसा हो पाना नामुमकिन था। सारी योजना पूर्व निर्धारित थी। अचानक अजय ने बेचैनी से पहलू बदला। लिफाफा चुराने वाले जानते थे कि फाइट के दौरान गणपत जिंदा नहीं बचेगा। इसका मतलब गणपत की मृत्यु कोई संयोग या दुर्घटना नहीं थी, उसकी हत्या की गई थी। अजय ने अपना गिलास खाली किया। उसने ताज़ा सिगरेट सुलगाया और छोटे छोटे कश लगाता हुआ सोचता रहा। अंत में सिगरेट ख़त्म करके उसने अपनी रिस्ट वॉच पर निगाह डाली। पौने दस बजे थे। फुल मून रेस्टोरेंट में आखिरी शो बारह बजे ख़त्म होता था। लीना से मुलाकात हो सकती थी। वो उठा और लाइट्स ऑफ करके फ्लैट से बाहर आ गया। अजय ने फुल मून रेस्टोरेंट के पार्किंग लॉट में मोटरसाइकिल पार्क की और प्रवेश द्वार की ओर बढ़ गया। वो जानता था कि वहाँ बगैर रिजर्वेशन कराए मेज पाना आसान नहीं था, लेकिन इस बारे में उसके सामने कोई मुश्किल नहीं आनी थी। वो पहले भी कई दफ़ा वहाँ आ चुका था और हेड वेटर से परिचित था। वो रेस्तरां के मुख्य हॉल के दरवाजे में पहुँचा। रिजर्वेशन लिस्ट लिए खड़ा हेड वेटर उसे देखते ही मुस्कुराया। हाय अजय बाबू, बहुत दिन बाद आए। अजय मुस्कुराया। वापस तो नहीं लौटाओगे? हेड वेटर ने खीसी निपोर दी। नहीं, ऐसी गुस्ताखी आपके साथ मैं नहीं कर सकता।
उसने बाहर मौजूद प्रतीक्षारत लोगों की भीड़ पर निगाह डाली। फिर लिस्ट देखने के बाद बोला, टेबल नंबर चौदह। अजय ने हॉल में मौजूद ग्राहकों पर निगाह डाली। दो चार मेज़ों के अलावा सभी मेज़ें भरी हुई थी। आज तो और दिन से भी ज़्यादा भीड़ है, वो बोला और अपनी जेब में हाथ डालकर अंदर ही अंदर बीस रुपये का एक नोट मुट्ठी में दबा दिया। हेड वेटर ने सहमति सूचक सर हिलाया। आपने फाइट के बारे में सुना था? उसने पूछा। अजय ने सर हिलाकर हामी भर दी। वो पहले ही राउंड में ख़त्म हो गई थी। अभी ज़्यादा वक्त नहीं हुआ और यहाँ वहाँ से लौटे लोग जल्दी घर जाना नहीं चाहते हैं, इसलिए आज ज़्यादा भीड़ है। फिर उसने संकेत करके एक वेटर को बुलाया, उससे कहा, अजय बाबू को चौदह नंबर टेबल पर ले जाओ और इनका खास ध्यान रखना। आइए साहब। Thank you. Ajay ने हेड वेटर से हाथ मिलाया। इस प्रक्रिया में उसने हाथ में दबा बीस का नोट हेड वेटर के हाथ में समा चुका था। अजय वेटर के पीछे चल दिया। वेटर उसे चौदह नंबर मेज़ पर पहुंचा कर चला गया। चंद क्षणोपरांत एक अन्य वेटर आया। अजय ने उससे लार्ज पैक स्कॉच का ऑर्डर दे दिया। वेटर चला गया। अजय ने स्टेज पर निगाह डाली। अल्प लिबास वाली जवान और खूबसूरत पांच लड़कियां सामूहिक स्वर में हिंदी का एक द्विअर्थी लोकगीत गा रही थी। उनमें लीना नहीं थी। वेटर ड्रिंक सर्व करके लौट गया। अजय ड्रिंक चुसकता हुआ इंतज़ार करने लगा। करीब आधा घंटा बाद जब वह दूसरा ड्रिंक आधा ख़त्म कर चुका था और वो पांचों लड़कियां पहले ही जैसा एक और गाना सुनाकर स्टेज से जा चुकी थीं, तीन अन्य लड़कियां स्टेज पर प्रकट हुईं। उनमें बीच वाली लड़की को पहचानने में अजय को ज़रा भी दिक्कत नहीं हुई। सुनहरी बाल, नीली आंखें और ठोड़ी पर तिल वाली वो लीना ही थी, वो लड़की जो उस रात गणपत के फ्लैट में मौजूद थी। वे तीनों फोर पीस बैंड की धुन में एक अश्लील इंग्लिश सॉन्ग सुनाना शुरू कर चुकी थी। वेटर आ पहुँचा। यस सर, मेरा एक काम करोगे? What sir? इन तीनों में से एक लड़की तक मेरा एक मैसेज पहुंचा दोगे? अजय ने स्टेज की ओर इशारा करते हुए पूछा। वेटर ने संदेहपूर्वक उसे घूरा। नो सर, बॉस ऐसी बातों के सख्त खिलाफ है। अजय ने अपनी जेब से पचास रुपये का एक नोट निकाला और उसे अपनी उंगली पर लपेटने लगा। उसने नोट किया कि वेटर दिलचस्पी से उसकी इस हरकत को देख रहा था। कैसी बातों के खिलाफ हैं तुम्हारे बॉस? ग्राहकों द्वारा लड़कियों को परेशान करने के। मैंने किसी को परेशान नहीं करना है, वो लड़की मेरी पुरानी मित्र है। अजय ने नोट लिपटी उंगली से स्टेज की ओर संकेत किया। अगर मैंने उसे अपनी यहाँ मौजूदगी के बारे में नहीं बताया तो वो नाराज़ हो जाएगी। वेटर की आंखों से संदेह के बादल छट गए। उसकी निगाह नोट लिपटी उंगली पर केंद्रित थी। आपकी इस पुराने मित्र का नाम क्या है सर? लीना विक्टर। वेटर ने स्टेज पर निगाह डाली और फिर अजय की ओर देखा।
वो सुनहरी बालों और नीली आंखों वाली? आ, मैं नहीं जानता कि वो आपकी फ्रेंड है या नहीं, लेकिन अगर आप कोई शरारत करना चाहते हैं तो आपको बुरी तरह पछताना पड़ेगा। तुम मेरा काम नहीं कर सकते तो जाने दो, अजय ने कहा और नोट उंगली से उतार कर जेब में रखने का उपक्रम किया। आ, आ, मैंने ये तो नहीं कहा कि मैं आपका काम नहीं कर सकता। आ, मैंने सिर्फ इतना कहा था कि बॉस को ये सब पसंद नहीं है। और हाथ बढ़ाकर अजय की उंगलियों से नोट खींच लिया। मैसेज बताइए। अजय मुस्कुराया। लीना से कहना कि अजय कुमार मौ, यहीं मौजूद है और उससे मिलना चाहता है। अजय कुमार, वो आपका नाम जानती हैं? अजय ने सर सहमति में हिला दिया। वेटर के चेहरे पर अनिश्चय के भाव उत्पन्न हो गए। हाँ, बॉस इस बात के भी सख्त खिलाफ है कि लड़कियां यहाँ अपने दोस्तों से मिलें। मैं उससे यहाँ नहीं मिलूँगा। फिर जहाँ वो कहेगी मिल लूँगा। उसकी उससे जगह का नाम भी पूछ कर आना। वेटर चला गया। अजय स्टेज की ओर देखने लगा। लीना और शेष दोनों लड़कियों के स्थान पर अब वहाँ चार लड़कियाँ अंग प्रदर्शित करते हुए उत्तेजक नृत्य प्रस्तुत कर रही थी। अजय ड्रिंक पीता हुआ वेटर के लौटने का इंतज़ार करने लगा। करीब पाँच मिनट बाद वेटर लौटा। आ, मैंने आपका मैसेज दे दिया है सर, लेकिन अगर आप मेरी सलाह मानते हैं तो फ़ौरन यहाँ से चले जाइए। क्यों? मैसेज सुनते ही पहले तो वो मुझ पर बरस पड़ी, फिर उसने बॉस को फ़ोन कर दिया। कोई बात नहीं, स्टेज के पीछे जाने का रास्ता बताओ। अजय ड्रिंक ख़त्म करता हुआ बोला। आप बेकार मुसीबत में पड़ रहे हैं, आ, मेरी मानिए आप यहाँ से चले जाइए। तुम फिक्र मत करो, रास्ता बताओ। जैसे आपकी मर्जी, लेकिन बिल तो चुका दीजिए। अजय ने बिल चुका दिया। वेटर को बतौर टिप दस रुपये का नोट भी उसने दिया। स्टेज की बगल में दाईं और बंद दरवाज़ा आप देख रहे हैं ना, उससे थोड़ा आगे एक और बंद दरवाज़ा है, बस उसी से अंदर चले जाइए। अजय ने उसे घूरा। सही रास्ता बताया है ना? अगर तुम कोई चालाकी कर रहे हो तो अभी बता दो, वरना तुम्हें भी ज़रूर पछताना पड़ेगा। यकीन मानिए सर, मैंने आपको सही रास्ता बताया है। अजय उठा और लापरवाही से मेजों के बीच से गुजरता हुआ वेटर द्वारा बताए गए दरवाजे पर पहुंचा। आसपास कोई नहीं था। उसने दरवाज़ा खोला। सामने एक लंबा सुनसान गलियारा था जिसमें बाईं और एक कतार में कई कमरे थे। उनमें से सिर्फ एक का ही दरवाज़ा खुला था और तेज़ रोशनी बाहर आ रही थी। अजय दरवाज़ा बंद करके गलियारे में चल दिया। वह खुले दरवाजे के पास पहुंचा। काफ़ी बड़े कमरे में विभिन्न ड्रेसिंग टेबल्स के सामने करीब एक दर्जन लड़कियां स्टूलों पर बैठी गपशप करती हुई अपना मेकअप दुरुस्त करने में लगी थी। वे सब मात्र आ, बहुत ही कम कपड़े पहने थी। उनमें लीना विक्टर नहीं थी। दरवाजे से कुछ ही फासले पर बैठी सिरे वाली लड़की ने पलटकर अजय की ओर देखा और फिर लापरवाही से गर्दन झटकाई और पुनः अपना मेकअप ठीक करने लगी। अजय सिरे पर बैठी उस लड़की से लीना के बारे में पूछने ही वाला था कि कोई कठोर वस्तु उसके पीठ पर आ पड़ी। वो स्पर्श मात्र से ही समझ गया कि वो वस्तु पिस्तौल या रिवॉल्वर की नाल थी। आँखें सेक रहे हो? पीछे से भारी आवाज़ आई। नहीं, अपनी एक सहेली को ढूंढ रहा हूँ। अजय गर्दन घुमाकर अविचलित स्वर में बोला, बाकी सब तो हैं, सिर्फ वही नज़र नहीं आ रही। बॉस के पास चलो, वो तुम्हारी सहेली के बारे में बताएगा, पीछे घूमो। अजय ने अपनी पीठ पर नाल का दबाव पड़ना बंद होता महसूस किया। वो पलट गया। उसके सामने ऊंचे कद, छरहरे बदन और घुंघराले बालों वाला एक लड़का खड़ा था। उसके जिस्म की रंगत पीली थी, मानो वो पीलिया का मरीज़ था या फिर वर्षों से उसे सूरज देखना नसीब नहीं हुआ था। उसकी पीली आंखों के नीचे काले गहरे गड्ढे पड़े थे। वह सर्द निगाहों से अपलक अजय को घूरे जा रहा था। उसके हाथ में थमी भरी रिवॉल्वर का रुख सीधा अजय के पेट की ओर था। उसने रिवॉल्वर यूं थामी हुई थी कि मानो वो उसके हाथ का ही कोई हिस्सा थी। तुम्हारे पास कोई हथियार है? नहीं। हाथ ऊपर उठाओ। अजय ने आदेश का पालन किया। वो आदमी रिवॉल्वर ताने अजय के पीछे पहुंचा और उसकी जेबें थपथपाई। अब तुम इसी तरह आगे बढ़ो और सुनो, कोई चालाकी करने से पहले इतना ज़रूर याद रखना कि इस रिवॉल्वर की गोली जिसमें छेद नहीं करती, झरोखा खोल देती है। अजय चुपचाप आगे बढ़ गया। उसने नोट किया कि इस पूरे दौर में अंदर मौजूद लड़कियों की गपशप में ज़रा भी ब्रेक नहीं लगा था। हालांकि ये सब ऐन दरवाजे के सामने ही हुआ था। कॉरिडोर के मोड़ पर घूमते ही अजय को लोहे की सीधी बीस बाईस सीढ़ियाँ दिखाई दी। सीढ़ियों के ऊपरी सिरे पर एक बंद दरवाज़ा था। दरवाजे के आगे कोई लैंडिंग नहीं थी। ऊपर चलो। अजय ने चुपचाप सीढ़ियाँ चढ़ने लगा। पीला आदमी पूर्ववत रिवॉल्वर ताने उसके पीछे आ रहा था। अजय का दिमाग तेजी से कार्य कर रहा था। वो तय कर चुका था कि उसने क्या करना था। सीढ़ियों के ऊपरी सिरे पर पहुंचकर उसने दरवाज़ा पूरा खोला और भीतर दाखिल हो गया। अंदर अंधेरा था। उसके कान पीछे आते आदमी के कदमों की आहट पर लगे थे। ज्यों ही पीछे आते आदमी ने दरवाजे की चौखट के भीतर पैर रखा, अजय बिजली की फुर्ती से पलटा और पूरी ताकत से भारी दरवाज़ा भड़ाक से बंद कर दिया। भारी दरवाज़ा जोर से रिवॉल्वरधारी के जिस्म से टकराया। घुटी सी चीख उभरी और रिवॉल्वरधारी इस बुरी तरह लड़खड़ाया कि उसका संतुलन बिगड़ गया। फिर एक और घुटी सी चीख उभरी और फिर उसका शरीर सीढ़ियों पर लुढ़कता हुआ नीचे जा गिरा। अंदर दरवाजे से सटे खड़े अजय ने सीढ़ियों पर गड़गड़ाहट की आवाज़ सुनी और अपनी कामयाबी पर मुस्कुरा दिया। कुछ देर तक इंतज़ार करने के बाद भी जब अन्य कोई आहट सुनाई नहीं दी तो उसने सतर्कतापूर्वक दरवाज़ा खोला।
पीला आदमी अजीब सी मुद्रा में सीढ़ियों के नीचे पड़ा था। उसका तरबूज की तरह फटा सर गलियारे के फर्श पर था और शेष जिस्म निचली तीन सीढ़ियों पर टंगा था। उसकी टांगें मुड़ी हुई थीं और बाहें दोनों ओर बनी रेलिंग के नीचे लटकी हुई थी। गलियारे के फर्श पर खून का तालाब सा बनता जा रहा था और उसी तालाब में उसकी रिवॉल्वर पड़ी थी। अजय बाहर निकला। दरवाज़ा बंद करके सावधानीपूर्वक नीचे उतरने लगा। अंतिम तीन सीढ़ियाँ उसे पीले आदमी के निश्चल शरीर को फांद कर तय करनी पड़ी। अजय ने फर्श पर फैले खून से स्वयं को बचाते हुए झुककर पीले आदमी को देखा। उसकी फटी फटी निर्जीव आंखें उसे मुर्दा साबित करने के लिए काफ़ी थीं। फिर भी अजय ने उसके दिल पर हाथ रखकर तसल्ली की। वहाँ कोई धड़कन शेष नहीं थी। उसकी गर्दन अजीब से ढंग से मुड़ी हुई थी। लगता था गिरते दफे उसकी गर्दन टूट गई थी और यही उसकी मौत का कारण बन गई थी। अजय वापस चल दिया। गलियारे के मोड़ पर पहुंचते ही वो ठिठका। ड्रेसिंग रूम से निकलकर अल्प विलास वाली, अल्प लिबास वाली पांच लड़कियां स्टेज की ओर जा रही थीं। उन्होंने एक बार भी पलट कर नहीं देखा। अजय ने नोट किया उनमें से किसी के भी बाल सुनहरे नहीं थे। इसका मतलब लीना उनमें नहीं थी। जब वो दिखाई देनी बंद हो गई तो अजय तेज़ी से आगे बढ़ा। ड्रेसिंग रूम के खुले दरवाजे के सामने से गुजरते वक्त उसने देखा लीना अंदर भी नहीं थी। वो स्टेज की ओर खुलने वाले दरवाजे पर पहुंचा। सावधानीवश आहट ली, फिर थोड़ा सा दरवाज़ा खोला और आसपास किसी को न पाकर बाहर आ गया। हॉल में मौजूद प्रत्येक व्यक्ति की निगाहें स्टेज पर डांस करने के नाम पर अंग प्रदर्शन करती लड़कियों पर जमी थी। अजय उसका ध्यान आकर्षित किए बगैर हॉल से निकला और रेस्तरां से बाहर चला गया। नरेन मुखर्जी अपने शानदार ड्राइंग रूम की खिड़की के पास खड़ा नीचे देख रहा था। उसका छह कमरों का फ्लैट कलकत्ता की रंगीनियों के केंद्र चौरंगी की एक बहुमंजिला इमारत के टॉप फ्लोर पर था। वो अकेला नहीं था। आरामदेह सोफे चेयर पे उसकी मनपसंद मांसल बदन वाली एक सांवली लड़की पसरी हुई थी। करीब बाईस वर्षीय उस लड़की के नयन नक्श आकर्षक थे। वो जीन्स और शर्ट पहने थी और शर्ट के ऊपर के दोनों बटन खुले हुए थे। लड़की के चेहरे पर बोरियत भरे भाव थे। वो एक टक नरेन मुखर्जी की पीठ को घूर रही थी। अगर आपको खिड़की के पास खड़े होकर बाहर ही झांकना था तो मुझे क्यों बुलाया था? इस वक्त दस बजे हैं, मैं आधा घंटे से यहाँ बैठी हूँ, लेकिन आपने मेरी ओर देखा तक भी नहीं, जबकि आप अच्छी तरह जानते हैं मेरे पास जो कुछ है वो बाहर के नज़ारे से हज़ार गुना ज़्यादा दिलकश और मज़ेदार है। नरेन मुखर्जी ने उसे पलट कर घूरा। बको मत, मैं कुछ सोच रहा हूँ। लड़की मुंह बिसल कर रह गई।
नरेंद्र मुखर्जी सचमुच सोच रहा था। विराटनगर से श्रीकांत वर्मा का एक आदमी फ़ोन द्वारा उसे गणपत और सुखवंत की फाइट और गणपत की मौत के बारे में सूचित कर चुका था। श्रीकांत पहले ही बता चुका था कि गणपत को पहले ही राउंड में नॉकआउट कर दिया जाएगा। इसी बात को मद्देनज़र रखते हुए मोटे दांव लगवाए गए थे, क्योंकि पचानवे सी, पचानवे फ़ीसदी लोगों को गणपत की जीत की सौ फ़ीसदी उम्मीद थी। इसलिए एक के दस से लेकर पचास सौ तक के भी दाव लगाने में भी कोई दिक्कत महसूस नहीं हुई थी। नतीजा ये हुआ था कि न सिर्फ गणपत और अकरम की फ़ाइट का नुकसान पूरा हो गया था, बल्कि तकरीबन तीस लाख का अतिरिक्त मुनाफा भी हो चुका था। श्रीकांत ने वादा किया था कि गणपत को दगाबाजी की सज़ा ज़रूर दी जाएगी और इस ढंग से दी जाएगी कि कोई शक भी नहीं करेगा। गणपत मर चुका था और उसकी मौत के लिए उन चारों को जिम्मेदार ठहराना तो दरकिनार कोई उनकी ओर उंगली तक भी नहीं उठा सकता था। नरेंद्र मुखर्जी संतुष्ट था। श्रीकांत ने अपना वादा पूरा कर दिखाया था। हजारों दर्शकों की मौजूदगी में गणपत को ठिकाने लगवा दिया था, लेकिन कैसे, ये बात उसकी समझ में नहीं आ रही थी। सहसा टेलीफोन की घंटी बजी। नरेंद्र मुखर्जी खिड़की के पास से हटा और कोने में रखे टेलीफोन उपकरण का रिसीवर उठाया। हेलो नरेन? लाइन पर श्रीकांत का धीमा लेकिन साफ स्वर उभरा। श्रीकांत। विराटनगर से कलकत्ता के लिए डायरेक्ट डायलिंग की सुविधा थी। होल्ड अ मोमेंट बेबी, तुम थोड़ी देर के लिए बाहर चली जाओ। नरेंद्र मुखर्जी ने माउथपीस पर हाथ लट रख कर लड़की से बोला। लड़की ने गुस्से और व्यवस्थापूर्वक उसकी ओर देखा, फिर खड़ी हो गई और पैर पटकती हुई बाहर चली गई। नरेंद्र मुखर्जी ने माउथपीस से हाथ हटाया। हाँ श्रीकांत, बोलो, तुम्हें खबर मिल चुकी है? सुखवंत जीत गया और बेचारा गणपत मर गया। बहुत बुरा हुआ, मैंने सुना है बहुत महत्वाकांक्षी और बढ़िया बॉक्सर था। ठीक सुना है, लेकिन वो बेचारा मर कैसे गया? लाइन पर कुछ पल खामोशी छाई रही, फिर श्रीकांत का स्वर सुनाई दिया। बताया जा रहा है उसे एन्यूरिज्म था। एन्यूरिज्म? वो क्या होता है? एक किस्म की बीमारी है। इसमें शरीर के किसी खास हिस्से की धमनियाँ कमज़ोर हो जाती हैं। किसी कुछ लोगों को बचपन में भी ये बीमारी होती है और पता तक नहीं चलता। इस बीमारी से कभी भी मृत्यु हो सकती है। तो लोग ये समझ रहे हैं? नरेंद्र मुखर्जी ने सावधानीपूर्वक पूछा। उसने वो लोग पर ज़्यादा जोर दिया था ताकि श्रीकांत समझ सके कि उसका इशारा पुलिस की ओर है। बिल्कुल, उन्होंने और क्या समझना है। एसोसिएशन के डॉक्टर गोयल ने आज शाम फाइट से पहले उसका चेकअप करके उसे फिट एंड फाइन घोषित किया था। रिंग में भी वह शुरू शुरू में बहुत पूरी तरह से चुस्त और फुर्तीला लग रहा था, लेकिन जब मुकाबला शुरू हुआ तो छाती पर उस हुए सुखवंत के भारी प्रहारों को वो सह नहीं सका और ढेर हो गया।
जय किशन का क्या हाल है? उस पर तो बुरी गुजर रही होगी। तुम अभी भी उससे गुस्सा हो? मेरी निगाहों में वो भरोसेमंद नहीं है। और उस खत वाले किस्से का क्या हुआ? नरेंद्र मुखर्जी ने पूछा। वो लिफाफा मैंने हासिल कर लिया था। कुछ देर पहले उसे पढ़कर जला भी चुका हूँ। इस वार्तालाप के दौरान पहली बार मुखर्जी मुस्कुराया। वेल डन उसमें वाकई कुछ था या खामा का हवा खड़ा कर दिया था? वो डायनामाइट था। लेकिन अब बांसुरी और बांस दोनों ही ख़त्म हो गए। तुमने सचमुच काबिल तारीफ़ काम किया है। खैर, अब जयकिशन के बारे में बताओ। क्या? इस हादसे से क्या वो इतना ज़्यादा परेशान हो गया है कि कोई उल्टी सीधी हरकत कर बैठे? वो ऐसा क्यों करेगा? ऐसा क्यों नहीं करेगा तुम बता सकते हो? सुनो, उसकी ओर से बेफिक्र होने का सिर्फ एक ही तरीका है, नरेंद्र मुखर्जी ने रुखे स्वर में कहा। लाइन पर चंद क्षण खामोशी छाई रही, फिर श्रीकांत का स्वर उभरा। वो तरीका इस्तेमाल करना भी तो ज़रूरी नहीं है। अभी तक सारा मामला साफ सुथरा है, इसे इसी तरह रहने देना समझदारी होगी। जय किशन पर भरोसा नहीं किया जा सकता और मौजूदा हालात में तो बिल्कुल भी नहीं। तुम्हें मेरे नज़रिए से सोचना चाहिए। अगर अब कोई गड़बड़ हो जाती है तो घनश्याम और विक्रम राय तुम्हारी जान खा जाएंगे। इस दफ़ा लाइन पर ज़्यादा देर तक खामोशी छाई रही। जय किशन का इंतज़ाम कर दिया जाएगा। अंत में श्रीकांत का स्वर सुनाई दिया। शायद तुम ठीक कहते हो। हो सकता है जय किशन इस हादसे के लिए खुद को ही कसूरवार समझ रहा हो। बेहतर होगा तुम घनश्याम और विक्रम राव से इस बारे में बात कर लो। ऐसा ही करूँगा, श्रीकांत ने उसे आश्वासन दिया। अचानक कदमों की आहट सुनकर नरेंद्र मुखर्जी ने गर्दन घुमाई। लड़की दरवाजे में आ खड़ी हुई थी और व्यवस्थापूर्वक उसकी ओर देख रही थी। उसकी शर्ट का तीसरा बटन भी खुला हुआ था। ओके then, Narendra Mukherjee उसकी ओर ताकता हुआ बोला, अब मैंने एक और ज़रूरी काम निपटाना है, बाकी बातें कल होंगी, बाय। उसने संबंध विच्छेद कर दिया। लड़की कमरे में आ गई। अब तुम देर मत करो और बोलो, जो करना है जल्दी बताओ। लड़की का चेहरा हज़ार वाट के बिजली के बल्ब की भांति चमक उठा और वो धीरे धीरे कपड़े उतारने लगी। जगमोहन स्टेज के पीछे वाले गलियारे में लोहे की उन सीढ़ियों के पास खड़ा था जो उसके ऑफिस तक जाती थी। पीले आदमी की हालत चीख चीख कर उसके मुर्दा होने की घोषणा कर रही थी। जगमोहन पूरी तरह सामान्य था, उसके चेहरे पर शिकन तक नहीं थी। वो ऐसी स्थिति से निपटने में माहिर था। उसने गर्दन घुमाई और अपने बगल में खड़े ठिगने की ओर देखा। तुमने इसे इसी तरह पड़ा पाया था सुलेमान?
सुलेमान का कद मुश्किल से पौने पाँच फुट था, लेकिन उसकी ऊंचाई की यह कमी चौड़ाई ने पूरी की हुई थी। देखने में वो गोल मटोल सा नज़र आता था। उसका सर गंजा था, पेड़ के तने जैसी मोटी गर्दन, भारी चौड़े कंधे, एक साथ जुड़े चक्की के दोनों पाटों जैसा सीना और सुदृढ़ मांसपेशियों वाली मजबूत बाहें और टांगें। उसकी बड़ी बड़ी खौफनाक आंखें हमेशा सुर्ख रहा करती थी। मौसम चाहे जैसा भी हो, लेकिन उसका लिबास हमेशा एक ही रहता था, काली पैंट और ग्रे टी शर्ट। जगमोहन की उस पर जगमोहन को उस पर पूरा भरोसा था। शायद इसलिए जगमोहन उसे हर अड़ंगे वाले काम में साथ रखता था। यस सर, मैंने इसे हाथ भी नहीं लगाया। देखते ही आपको इत्तला दे दी थी। मेरा ख्याल है सीढ़ियों से नीचे गिर गया था और अपनी गर्दन तोड़ा बैठा, फिर इसका सर भी फट गया। इसे फ़ौरन ऊपर ऑफिस में पहुंचाओ और फर्श बिल्कुल साफ कर दो। सुलेमान नीचे झुका और लाश उठाकर कंधे पर लाद ली। लाश में अभी भी बाकी लाश में अभी भी काफ़ी गर्मी शेष थी। जगमोहन सीढ़ियों द्वारा ऊपर पहुंचा। दरवाज़ा खोलकर लाइट ऑन कर दी। वो उसके ऑफिस का भारी भाग था। सुलेमान लाश सहित ऊपर आया। लाश फर्श पर डालकर उसने जगमोहन की ओर देखा। क्या करना है बॉस? जगमोहन के चेहरे पर विचारपूर्ण भाव थे। पिछले साल इसके नाम से एक पुरानी कार खरीदी गई थी। वो रेस्तरा के पीछे कंपाउंड में खड़ी है। इसे पिछले रास्ते से ले जाकर उसी में डाल दो। तब तक मैं सोचता हूँ कि क्या करना है। जगमोहन ने पुनः लाश उठाकर कंधे पर लाद ली। सुलेमान ने पुनः लाश उठाकर कंधे पर लाद ली। जगमोहन अपने ऑफिस के भीतरी भाग में पहुंचा और पिछला दरवाज़ा खोल दिया। सुलेमान लाश सहित बाहर निकल गया। जगमोहन ने दरवाज़ा पुनः बंद करके लाइट ऑन कर दी। वो अपने डेस्क पर पीछे बैठ गया। उसने रिसीवर उठाकर नंबर डायल किया। दूसरी ओर कुछ देर घंटी बजती रही और फिर श्रीकांत का स्वर सुनाई दिया, हेलो, जगमोहन स्पीकिंग। तुमने बिल्कुल सही वक्त पर फ़ोन किया है, श्रीकांत बोला। मैं तुम्हें ही फ़ोन करने वाला था। फरमाइए। तुम्हारे हल्दीराम से एक काम कराना था। हल्दीराम? जगमोहन तर्क लहजे से बोला, मैं भी उसी के बारे में आपको फ़ोन कर रहा हूँ, वो मर चुका है। क्या? कैसे? वो स्टेज के पीछे वाले गलियारे में मेरे ऑफिस की लोहे की सीढ़ियों से नीचे गिरकर गर्दन तोड़ा बैठा। जगमोहन बोला, मैंने उसे लीना को घर पहुंचाने के लिए भेजा था। मुझे पता लगा था कि अजय रेस्तरा में आया था और लीना से मिलना चाहता था। मैं लीना को उससे मिलने नहीं देना चाहता था, इसलिए उसका आ, लास्ट शो कैंसिल करा दिया। इससे कोई ख़ास फ़ायदा नहीं होगा। अजय लीना के फ्लैट का पता लगाकर उसके पास जा सकता है, श्रीकांत ने कहा। वो समझ गया लगता है कि लीना को लिफाफे के बारे में पता लग गया था। मैं समझता हूँ लीना को शहर से बाहर भेज देना ही सही रहेगा।
मेरा भी यही ख्याल है, मिस्टर भोसले बम्बई में कहीं उसे एडजस्ट करा सकते हैं। वो लड़की फ़िल्म लाइन में जाने की वैसे भी ख्वाहिशमंद है। ठीक है, मैं विक्रम राव से बात करूँगा। तुम हल्दीराम की लाश का क्या करने वाले हो? आ, मैंने अभी इस बारे में कुछ तय नहीं किया है। अभी गलियारे में ही पड़ा है वो? नहीं नहीं, सुलेमान से उठवाकर उसे पिछले साल उसके नाम से जो कार खरीदी गई थी उसमें डलवा दिया है। मैं नहीं चाहता कि उसकी लाश रेस्तरा की इमारत में या आसपास कहीं पाई जाए। तुम ऐसा करो, फ़ौरन यहाँ आ जाओ। हम एक तीर से दो शिकार करने वाली कोई योजना बनाएंगे। दूसरी ओर से फ़ोन रख दिया गया। जगमोहन ने मुंह बिसूरते हुए माउथ पीस को घूरा और फिर रिसीवर वापस क्रेडर पर रख दिया। उसने पैकेट में से सिगरेट निकाला और होठों में दबा ली। उसने माचिस की तिली जलाई ही थी कि दरवाजे पर धीरे से दस्तक देने की आवाज़ सुनाई दी। कम इन, उसने कहा और सिगरेट सुलगा कर गहरा कश लेकर धुआं छोड़ा। ऑफिस के बाहरी भाग की ओर से सुलेमान भीतर दाखिल हुआ और दरवाज़ा बंद कर दिया। मैं उसे कार में पिछली सीट पर कोने में बैठा आया हूँ। गलियारे का फर्श भी साफ़ कर दिया है। आप चाहते हैं तो मैं उसे कहीं फेंक आऊँ? नहीं, तुम गैराज से मेरी कार निकाल कर पिछली तरफ लेकर आओ और वहीं रहकर मेरा इंतज़ार करो। सुलेमान उल्टे पैरों वापस जाने लगा तो उसने कहा, ठहरो, पहले लीना के पास जाकर उससे कहो कि वो फ़ौरन मेरे पास आए। सुलेमान ने बाहर जाने के लिए दरवाज़ा खोला तो उसने पुनः टोक दिया, और सुनो, सीढ़ियाँ ध्यान से उतरना, ऐसा ना हो कि तुम भी गर्दन तोड़ा बैठो। <laughs> मेरी गर्दन आसानी से टूटने वाली नहीं है बॉस, सुलेमान ने कहा, बाहर निकल गया। मुश्किल से चार मिनट बाद लीना ऑफिस में दाखिल हुई। वो स्कर्ट ब्लाउज़ पहने थी और चेहरे का मेकअप छुड़ा चुकी थी। उसके सुनहरी बाल कंधों पर झूल रहे थे और नीली आंखों में हमेशा की तरह आमंत्रण के भाव मौजूद थे। आपने मुझे बुलाया सर? हाँ, बैठो। लीना उसके सामने कुर्सी पर बैठ गई। जगमोहन की निगाहें उसके खूबसूरत चेहरे पर फिसलने लगी। उसे ये सोचकर कसक सी महसूस हुई कि लीना हमेशा के लिए दूर चली जाएगी। जगमोहन की ज़िंदगी में इतनी लड़कियां आ चुकी थीं कि उन सब के नाम याद रखना तो दरकिनार रहा, शक्लें तक उसे याद नहीं थी। लेकिन बिस्तर में जितनी मज़ेदार लीना साबित हुई थी, उतनी उनमें से अन्य कोई नहीं हुई। उसने तय किया कि लीना को विदा करने से पहले वो आखिरी बार उसे भोगेगा ज़रूर। मैं तुम्हें एक खुशखबरी देना चाहता हूँ लीना, लेकिन अभी मेरे पास वक्त नहीं है। मैं कहीं जा रहा हूँ, एक घंटे में वापस आ जाऊँगा, तब तुमसे बात करूँगा। और हाँ, मैं नहीं चाहता कि एक घंटे की मेरी गैर मौजूदगी के दौरान तुम यहाँ से चली जाओ। तुम यहीं रहकर मेरा इंतज़ार करना। लीना ने गौर से उसकी ओर देखा। जो खुशखबरी आप देना चाहते हैं उसका और मेरे यहाँ रहने से आपस में कोई ताल्लुक़ है? नहीं, फिर भी तुम यहाँ रुकना। जान सकती हूँ क्यों? इसलिए कि अजय तुम्हारे फ्लैट की निगरानी कर रहा हो सकता है।
लीना ने असमंजसतापूर्वक उसकी ओर देखा। लेकिन देर सवेर तो मुझे जाना ही होगा, आखिर मैं यहाँ कब तक रहूँगी? जगमोहन मुस्कुराया। तुम यहाँ भले ही ना रहो, लेकिन वापस फ्लैट पर लौटना कतई ज़रूरी नहीं है। मतलब? इस मतलब में ही तो तुम्हारे लिए खुशखबरी छुपी है। आप तो suspense पैदा कर रहे हैं, जगमोहन हंसा। अभी मैं तुम्हें सिर्फ इतना बता सकता हूँ कि फिल्म लाइन में जाने का तुम्हारा सपना पूरा होने वाला है। तुम्हें तगड़ा ब्रेक मिल रहा है। suspense ख़त्म। अब तुम मेरे लौटने का इंतज़ार करो। लीना का चेहरा खिल उठा। मैं इंतज़ार करूँगी। Thank you. Jagmohan desk के पीछे से निकला और दरवाजे की ओर बढ़ गया। अजय प्रोफेशनल स्पोर्ट्स क्लब पहुंचा। मोटरसाइकिल पार्क करके वह क्लब में दाखिल हुआ और सीधा बाथरूम में पहुंचा। हालांकि पौने बारह बज चुके थे, लेकिन बार में खासी भीड़ थी। विभिन्न स्पोर्ट्स से संबंधित लोगों में अजय को एक परिचित चेहरा दिखाई दिया। मोटे लेंसों की ऐनक लगाए कोने की मेज़ पर बैठा हुआ नीरज रस्तोगी था, योर वाइस का स्पोर्ट्स राइटर। उसके सामने ऊंचे कद का एक पतला दुबला सा आदमी बैठा था। अजय मेज़ों के बीच से गुजरता हुआ वहीं जा पहुंचा। नीरज ने सर उठाकर ऊपर देखा और मुस्कुराया। हेलो अजय, तुम इस वक्त यहाँ कैसे? अजय ने उसके सामने बैठे आदमी पर हिकारत भरी निगाह डाली और फिर बोला, बस यूं ही चलाया। ऐतराज़ ना हो तो क्या मैं यहाँ बैठ सकता हूँ नीरज? नीरज ने भौहें चढ़ाई। ऐतराज़ हो तुम्हारे लिए? क्या बात करते हो यार, शौक से बैठो। ज़रूर बैठो और जम कर बैठो। और अजय हंसा। नीरज कितना बातूनी था वो अच्छी तरह जानता था। बस इतना ही काफ़ी है। वो कुर्सी खींचकर बैठता हुआ बोला, मेरा ख्याल था तुम कॉन्फिडेंशियल बातें कर रहे हो, इसलिए पूछ कर बैठा था। कॉन्फिडेंशियल? क्या बात करते हो यार, हम आज ही फाइट के बारे में बातें कर रहे थे और तुमने फाइट देखी थी? अजय ने सहमति सूचक सर हिलाया। नीरज ने अपने सामने बैठे आदमी का संकेत किया, इसे जानते हो, ये शिव कुमार है। जवाब में अजय सिर्फ मुस्कुरा दिया। पतले दुबले आदमी ने क्रोधित निगाहों से अजय को घूरा। मैं अजय को जानता हूँ, वो तर्क लहजे से बोला। कुर्सी पीछे खिसका कर उठा और वहाँ से चला गया। नीरज ने भौहें चढ़ाकर अजय की ओर देखा। क्या बात करते हो यार, मेरी समझ में नहीं आता वो अचानक चला क्यों गया। उसने पूछा। मैं उससे मतलब की बात उगलवाने ही वाला था कि तुम आ पहुँचे और वो बगैर कुछ बताए उठकर चला गया। आखिर ये चक्कर क्या है? उस, उसे मुझसे और मुझे उससे नफरत है, अजय ने जवाब दिया। क्या बात करते हो यार, लेकिन क्यों? तुम जानते हो ये पठानी बॉयज़ वसूलने वाले सूदखोरों का कमीशन एजेंट है। क्या बात करते हो? नहीं, मैं सिर्फ इतना जानता हूँ कि वो बुकी है। शिव कुमार नंबरी हरामजादा है। बुकी होने की वजह से इसे उन लोगों की माली हालत का पता रहता है जो नियमित रूप से इसके माध्यम से दांव लगाते हैं। ज़रूरत पड़ने पर यह उन लोगों को सूदखोरों से पैसा उधार भी दिलाता है और दोनों ओर से कमीशन वसूल करता है। ये तो तुम भी जानते हो। एक बार उन सूदखोरों के चक्कर में फंसने के बाद आदमी आसानी से उनके चंगुल से बाहर नहीं निकल सकता।
जानता हूँ, लेकिन क्या बात करते हो यार, इससे तुम्हारी एक दूसरे से नफरत करने वाली बात कहाँ से पैदा हो गई? इससे परेशान एक परिचित ने एक बार मेरी मदद चाहिए थी, तब मुझे इसका हुलिया टाइट करना पड़ा था। खैर छोड़ो, ये बताओ तुम इससे क्या बातें कर रहे थे? मैं इससे अपने मतलब की बातें कर रहा था। क्या मतलब? क्या बात करते हो यार, पूरे शहर में हंगामा मचाया, तुम पूछ रहे हो कि क्या? नीरज ने कहा, फिर राजराना स्वर में बोला, देखो जो कुछ मैं बता रहा हूँ उसे अपने तक ही रखना। हमें ज़बरदस्त टिप मिली है कि देश भर में बड़े शहरों में पेशेवर बुकी अपने बाल नोच रहे हैं। आज की फाइट ने उनका बंटा धार कर दिया है। क्या मतलब? इस किस्म के जुए में दांव लगाने का शौकीन हर आदमी जानता था कि गणपत की जीत निश्चित थी, इसलिए ज़्यादातर लोगों ने उसकी जीत पर ही दाव लगाए थे। नीरज ने कहा। तनिक रुका और फिर इस ढंग से बोला मानो कुछ याद करने की कोशिश कर रहा हो। लेकिन वो क्या बात करते हो यार, ऐसे आदमियों की भी कमी नहीं थी जिन्होंने सुखवंत की जीत के लिए दाव लगाए थे। सुखवंत की जीत की कोई उम्मीद नहीं थी, इसलिए उसका भाव बहुत ज़्यादा था। नतीजा ये हुआ कि उस पर लगाए गए छोटे छोटे दावों का भुगतान भी मोटी रकम के रूप में करना पड़ा, और अगर इन दावों के भुगतान की कुल रकम जोड़ी जाए तो पचास लाख से भी ज़्यादा बनती है। और मज़े की बात यह है, ये तमाम दाव खास ढंग से लगाए गए थे। खास ढंग से? चैंपियन सुखवंत पहले ही राउंड में गणपत को नॉकआउट कर देगा। अजय मन ही मन चौंका, लेकिन पकड़ में शांत बना रहा। सुखवंत पहले ही राउंड में गणपत को नॉकआउट कर देगा? उसने अस, असमंजसतापूर्वक दोहराया। ओफो, क्या कहते हो यार, तुम सीधी सी बात भी नहीं समझ सकते। नीरज खींच मिश्रित स्वर में बोला, अरे भाई, तमाम बुकियों ने दावा लगाने वालों ने के मन चाहे भाव पर दाव लगवा दी।